वेल्कम तो माई चैनल जिसका नाम है मान किचम क्या आपको भी मेरी तुरह साउत की सारी डिशेज बहुत पसंद है बस इसी लिए मैं आज लेकर के आए हूँ बहुत ही आसान और डिलेशियस मिक्स वेज उत्तपा की रेसिपी चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं तो सब से पहले हम बैटर तयार कर लेंगे बैटर के लिए मैंने त्री इस्टू वन का रेशियो रखा है यानि तीन कप चावल लेंगे यह इडली वाला चावल है और एक कप उड़त की डाल लेंगे जिसमें आधा कप हम पोहा डालेंगे और एक चमच मेथी के दानी डाल और दिखेंगे कि चावल और दाल दोलों अच्छी तरीके से फुल चुके हैं बस हमें इसे अच्छी तरीके से वाश कर लेना है मिनमम 2 से 3 बार आप इसे वाश करें अच्छे तरीके से यह देखिए मैंने इसे धो लिया है अब हम इसे मिक्सर के जार में डाल कर थोड़ा अब जरूरत के हिसाब से पानी डाले एक ही बार में जादा पानी ना डाले अब उड़क के डाल को जो हमने पीस लिया है उसे भी चावल के बैटर में डाले और यह दोनों मिश्रण को अच्छे से हम इस मिश्रण को जितना जादा फेटेंगे यह उतना ही जादा फ्लफी अच्छे से इस बहुत लिए तो फाइनली हमें एक बड़ी से थाली में एक यह दो गलास पानी डालना है उसमें हमारे बैटर के मिश्रण को रखकर कवर करना है और इसे 8 से 12 घंटे या फिर आप चाहें तो ओवर नाइट भी फर्मेंटेशन के लिए छोड़ सकते हैं अब देखिए बैटर में ऊपर की तरह हमें बबल दिख रहे हैं इसका मतलब यह काफी अच्छे तरीके से फूल चुका है और आप देखिए सकते हैं कि यह कितना जादा फ्लफी हो गया बैटर अच्छे से इसे एक बार मिक्स कर दीजे जितना बैटर आपको इस्तमाल करना है उ अरम तबे पे थोड़ी पानी की बूंडे डाले उसे पोच ले और दो चम्मच भर कर बैटर डाले उसे गुलाई में फैलाए अब इसके पाद आपके बाद जो भी सब्जिया है उसे बारिक बारिक काटकर आप डाल सकते हैं जैसे मैंने यहां पे प्याज टमाटर बारिक क सब्जियों को कमें जादा कर सकते हैं बस उसे बारिक बारिक काटकर अब उपर से जरा सा नमव नाल मेंच पाउडर और चाट मसला चड़क दे एक चमच तेल या भी डाल कर खलके हाथे से दबा दे और ढखकर इसे एक से दो मिनुट तब धीनियार पर पकाए दो से तीम मि के बाद आप देखेंगे कि आपका मजीदार डिलेशियस और बहुत ही जादा स्पॉंजी सॉफ्ट उत्फपा जो है वो तैयार है यह देखिएगी कितना सॉफ्ट बना है और कितना डिलेशियस विख रहा है बस फिर और क्या खुद भी खाईए और दूसरों को भी करना ना भूले थैंक यू